नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज, और इस सीरीज की आज हम 142वीं क्लास यहां पर कवर करेंगे। जैसा आप जानते हैं, इस सीरीज में आपको जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहां पर देखने को मिलते हैं। ऐसे क्वेश्चंस जो आपसे अलग-अलग स्टेट्स के एग्जाम में पूछे गए होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस जो आपसे सेंटर के अलग-अलग परीक्षाओं में पूछे गए होते हैं, वो सभी प्रश्न आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ सिलेक्टेड प्रश्न देखने को मिलते हैं जो आपसे आने वाली परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं। अगर आपने इस सीरीज की प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति दर्रा न होकर पहाड़ी श्रृंखला है? सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन आपसे राजस्थान एसआई के एग्जाम में पूछा गया था। इनमें से कौन सी आकृति है, सबके साथ घाट लिखा गया है, कौन सी आकृति है जो दर्रा नहीं है, एक पर्वत श्रृंखला है? सीधा आंसर कर देंगे पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट एक पूरी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, जबकि थाल घाट एक दर्रा है जो मुंबई को नासिक से जोड़ता है। भोर घाट ये भी दर्रा है, ये मुंबई को पुणे से जोड़ता है, और पाल घाट भी एक दर्रा है जो आपके कोयम्बटूर को कोचिन से जोड़ता है। इन तीनों को आपने ध्यान रखना है, कई बार इनको लेकर भी सवाल आया है कौन सा दर्रा किस स्थान को किस स्थान से जोड़ता है। थाल घाट मुंबई नासिक, भोर घाट मुंबई पुणे और पाल घाट आपका कोयम्बटूर से कोचिन, ठीक है। पश्चिमी घाट की बात करें तो हिमालय के बाद भारत की जो दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है, पर्वत श्रृंखला है, वो आपका पश्चिमी घाट है, ठीक है। पश्चिमी घाट को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसे सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि जो ये सह्याद्री है, जैसे हमने कहा पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जानते हैं, इसको दो भागों में बांट दिया जाता है। एक भाग को कहते हैं उत्तरी सह्याद्री, एक को कहा जाता है दक्षिणी सह्याद्री। क्वेश्चन पूछा गया था इन दोनों सह्याद्रियों को विभाजन करने वाली अक्षांश रेखा कौन सी है? उसका आंसर याद कर लीजिए, 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है जो सह्याद्री को यानी पश्चिमी घाट को दो भागों में बांटती है, ठीक है। नेक्स्ट है, हमारी जो भूगोल की डिटेल सीरीज थी उसमें हमने पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, भारत का जो तटीय इलाका है पूरे उन सब के बारे में, द्वीपों के बारे में, भौगोलिक स्थिति के बारे में, पर्वत पहाड़ सबके बारे में डिटेल में बात करी है। मैप के माध्यम से आप प्लेलिस्ट से ज्योग्राफी की सीरीज को कवर कर सकते हैं।
दूसरा प्रश्न है हमारा, मरमरा सागर किसके मध्य में स्थित है? देखिए, मरमरा सागर को लेकर के आपसे पहले भी क्वेश्चन बन चुके हैं। एक देश है जिसका नाम है तुर्की, हाल ही में इसने अपना नाम बदला है, तुर्की इसने अपना नया नाम किया है। जो तुर्की है ये इसका कुछ हिस्सा यूरोप में पड़ता है और कुछ हिस्सा इसका एशिया महाद्वीप में पड़ता है। आपसे क्वेश्चन आता था कि तुर्की के यूरोपीय और एशियाई भूभाग को अलग करने वाला सागर कौन सा है? तो तुर्की के यूरोप और एशिया के भाग को अलग करने वाला है आपका मरमरा सागर। और यह मरमरा सागर किस किस सागर को आपस में जोड़ता है? तो यह आपके एजियान सागर को काला सागर से जोड़ता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। तो कौन कौन से इसके तटों पर स्थित है हमने वो देखा, और तुर्की के एशियाई भाग को यूरोपीय भाग से कौन अलग करता है वो भी हमने यहां पर देखा। तुर्की का मैक्सिमम भाग एशियाई भाग में आता है, लेकिन तुर्की को यूरोप का एक देश माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को यहां पर इसे को करना हटाने के लिए प्रस्ताव पारित करते हैं। तो भारत के सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाने के लिए प्रस्ताव पारित होता है संसद से। कैसे पारित होता है, कितने बहुमत से पारित होता है, यह क्वेश्चन बनता है। प्रत्येक सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत के द्वारा और उस सदन में उपस्थित मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत के द्वारा, यानी विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। दो तिहाई सदस्यों का बहुमत होगा तब वो प्रस्ताव पारित होगा। उसके बाद राष्ट्रपति आदेश जारी करेगा जज को उनके पद से हटाने का। हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। लेकिन कैसे? जब प्रस्ताव पारित होगा दो तिहाई बहुमत से। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। दोनों सदनों से होगा, केवल एक सदन से कि उच्च सदन से हो जाए या निम्न सदन से हो जाए उससे नहीं, दोनों सदनों से पारित यहां पर होगा। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के बारे में, जजेस की नियुक्ति के बारे में, कार्यकारी न्यायाधीश कैसे बनते हैं, तदर्थ न्यायाधीश कैसे बनते हैं, इनको हटाया कैसे जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन की जो हमारी डिटेल क्लासेस है उसमें हम कोर्ट वाला जो हमारा सेक्शन है जिसमें हमने उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय और जो उनके नीचे के न्यायालय हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं, उनको डिटेल में कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई का सूचक नहीं है? जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है जिसे हम कहते हैं मानव विकास सूचकांक, यह बेसिकली तीन सूचकों के आधार पर मापा जाता है। तीन सूचक हैं। पहला सूचक है जीवन स्तर, दूसरा है शिक्षा और तीसरा है जीवन प्रत्याशा। जीवन स्तर यानी कि लोगों के जीवन को और बेहतर बनाने का, शिक्षा यानी कि लोगों तक ज्ञान को पहुंचाना, ज्ञान मापा जाता है कि कितने लोगों तक वो जो नॉलेज है, वो जो शिक्षा है वो पहुंच पा रही है, और जीवन प्रत्याशा यानी कितना लंबा वो जीवन अपना जी पा रहे हैं। इन्हीं तीनों मापकों को मापा जाता है और किसी देश का मानव विकास सूचकांक निर्धारित किया जाता है। इसमें पर्यावरण की स्थिति को, जनसंख्या को या प्रति व्यक्ति आय को शामिल नहीं किया जाता। ठीक है, कई बार आपको ऑप्शन में देता है कि प्रति व्यक्ति आय शामिल होगी, आप कहेंगे नहीं। जनसंख्या को इसमें कैलकुलेट करते हैं, नहीं करते हैं, ना पर्यावरण की स्थिति को। केवल तीन चीजें होती हैं, एक होती है हमारी जीवन प्रत्याशा, एक होती है शिक्षा और एक होती है जीवन स्तर। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? तो इनमें से कौन सा है राजकोषीय नीति का उपकरण जो नहीं है, आपने बताना है। देखिए राजकोषीय नीति क्या होती है? राजकोषीय नीति सरकार के द्वारा तय होती है। दो प्रमुख नीतियां हम पढ़ते हैं, एक होती है आपकी मौद्रिक नीति और एक होती है आपकी राजकोषीय नीति। मौद्रिक नीति आरबीआई तैयार करता है, राजकोषीय नीति वित्त मंत्रालय यानी सरकार तैयार करती है। इस चीज को याद करना, इस चीज को क्लियर करना। राजकोषीय नीति के जो उद्देश्य होता है वो यही होता है कि एक सतत विकास यहां पर किया जाए जिसमें गरीबी को कम करने का प्रयास किया जाए। तो यह जो सारी नीति है वो कौन बनाएगी? सरकार बनाएगी। इसके राजकोषीय नीति के तीन ही इंपॉर्टेंट उपकरण होते हैं, यानी इसके तीन ही इंपॉर्टेंट घटक होते हैं। एक होता है टैक्स, यानी सरकार को जो प्राप्त हो रहा है, पहला होता है उसमें कर, दूसरा सरकार जो खर्च कर रही है यानी सरकारी व्यय, और तीसरा होता है सार्वजनिक ऋण यानी सरकार पर जो लोन है। ये तीन होते हैं राजकोषीय नीति के उपकरण या राजकोषीय नीति के घटक। बैंक दर इसमें शामिल नहीं है। आपने जो शामिल नहीं है उसको बताना था, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर यहां पर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो की बात हो रही है, Indian Space Research Organisation. ISRO की स्थापना कब की गई? वर्ष भी आता है लेकिन अब आपसे डेट सहित पूछा जाता है। 1969 में नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति बने थे जो चंद्रमा पर उतरे थे। उसी वर्ष भारत में इसरो की स्थापना होती है। इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपसे और आता है, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत कब से हुई? तो इस क्वेश्चन को अलग करके चलना, इसी के साथ नोट करते हुए चलना। भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत 1962 से होती है। 1962 में जो डॉक्टर विक्रम साराभाई थे, जिन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है, उनके नेतृत्व में एक समिति बनती है। समिति का नाम था भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति। किसके नेतृत्व में बनी? डॉक्टर विक्रम साराभाई। और कब बनी? 1962 में। 1969 में उसी समिति का पुनर्गठन किया गया और इसरो के रूप में उसे स्थापित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ कुछ प्रमुख षड्यंत्र केस दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं। पहला है आपका हावड़ा षड्यंत्र केस। देखिए, हावड़ा षड्यंत्र केस जो हुआ था ये 1910 के आसपास हुआ था, जब बंगाल का जो एक पुलिस अफसर था, क्रांतिकारियों के द्वारा उनकी हत्या कर दी जाती है और उस हत्या में अनुशीलन समिति, जो बंगाल का एक क्रांतिकारी गुट था, इस अनुशीलन समिति के लगभग सैंतालीस लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिसमें सबसे प्रमुख व्यक्ति थे जतीन्द्र नाथ मुखर्जी। तो षड्यंत्र केस जो हावड़ा का है उससे कौन संबंधित हैं? जतीन्द्र नाथ मुखर्जी। दूसरा है लाहौर षड्यंत्र केस। जब हमने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को पढ़ा था तो उसमें हमने इस केस को बारे में डिटेल में जाना था कि ये घटना क्या थी, क्यों हुई थी और क्या इसके परिणाम थे। साइमन कमीशन भारत आता है। साइमन कमीशन का विरोध में लाहौर में प्रदर्शन होते हैं, लाला लाजपत राय प्रदर्शन कर रहे होते हैं और उनके ऊपर पुलिस की लाठियां पड़ती हैं, जिससे वे गंभीर रूप से घायल हो जाते हैं और कुछ ही दिनों बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। उन्हीं की मौत का बदला लेने के लिए भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव के द्वारा जो एक पुलिस अफसर था लाहौर का, जिसका नाम था सांडर्स, उसकी हत्या कर दी जाती है और इसी पूरे केस को बोला गया लाहौर षड्यंत्र केस। तो इसमें कौन-कौन जुड़े हुए थे? भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु। तो हावड़ा केस के साथ है जतीन्द्र नाथ मुखर्जी, लाहौर षड्यंत्र केस के साथ है राजगुरु। तीसरा आता है दिल्ली षड्यंत्र केस। दिल्ली षड्यंत्र केस जो हुआ था आपका, ये 1912 के समय हुआ था, जब रास बिहारी बोस के द्वारा जो वायसराय था हार्डिंग, उसके ऊपर बम फेंकने की योजना बनाई गई थी। हालांकि हार्डिंग बच जाता है, लेकिन कई सारे क्रांतिकारियों को पकड़ लिया जाता है और फिर उनको फांसी दे दी जाती है, जिसमें बसंत कुमार शामिल थे, मास्टर अमीर चंद शामिल थे और अवध बिहारी शामिल थे। तो मास्टर अमीर चंद का संबंध किससे है? दिल्ली षड्यंत्र केस से। और लास्ट में आता है अलीपुर षड्यंत्र केस, इसके साथ जुड़े हुए थे अरविंद घोष। अरविंद घोष को अलीपुर षड्यंत्र केस में गिरफ्तार किया गया। इनके ऊपर पूरा मुकदमा चला, 1908 के करीब इनके ऊपर यह केस लगा था। एक क्वेश्चन आता है, अलीपुर षड्यंत्र केस में अरविंद घोष की पैरवी यानी इनका बचाव किसने किया था? इनका बचाव कर रहे थे सी आर दास, इनको भी ध्यान रखेंगे। बाद में अरविंद घोष को रिहा कर दिया जाता है और फिर ये संन्यास ले लेते हैं और फिर पौंडीचेरी में चले जाते हैं। इसको भी हमने राष्ट्रीय आंदोलन वाली क्लास में देखा था। तो मैंने आपको चारों षड्यंत्र केसों को एक शॉर्ट नोट्स के माध्यम से कवर कराने का प्रयास किया। तो चारों आपके क्लियर हो गए। पहले के साथ जुड़े हुए हैं सी यानी जतीन्द्र नाथ मुखर्जी, यानी सबसे पहले सी आएगा। लाहौर के साथ है राजगुरु यानी डी आ जाएगा। दिल्ली के साथ है मास्टर अमीर चंद, जिनको अमी चंद भी लिखा गया है, यानी ए आ जाएगा और फिर आ जाएंगे बी।
सी डी ए बी आपका जहां पर होगा सी वो आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, जब आप इस तरीके से चीज़ों को लिंक करके और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को वहीं पर उसी जगह पर पूरी डिटेल में करते हैं तो आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते हैं। जो एग्जामिनर की थ्योरी है, जो एग्जामिनर की लैंग्वेज है क्वेश्चन बनाने की, वो भी आपकी और अच्छे से क्लियर होती है। और किस सेक्शन से किस टाइप के कितने डिटेल के क्वेश्चन आपके बन चुके हैं, बन सकते हैं, उन सब का आइडिया आपको इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से हो जाता है। नेक्स्ट है, महेंद्र वर्मन प्रथम द्वारा रचित मतविलास प्रहसन नामक ग्रंथ में किस धार्मिक संप्रदाय पर व्यंग किया गया है? अब यह क्वेश्चन उत्तराखंड में दो से तीन बार आ चुका है कि मतविलास प्रहसन किसकी रचना है। आप सीधा टिक करते हैं, यह जो पल्लव नरेश था महेंद्र वर्मन प्रथम, इनकी रचना है। ठीक है, उत्तराखंड में बस इतना ही आया है। यह क्वेश्चन आपसे एसआई के एग्जाम में पूछा गया था राजस्थान में कि इस रचना में किस धार्मिक संप्रदाय पर व्यंग किया गया है महेंद्र वर्मन प्रथम के द्वारा। जब हमने इस वंश के बारे में डिटेल में जाना था, उसमें हमने इसके बारे में बात करी थी कि जो महेंद्र वर्मन प्रथम है, इसने अपनी इस रचना में जो बौद्ध भिक्षु हैं और जो कापालिक हैं, शैव संप्रदाय के अंतर्गत जो आते हैं, इनके ऊपर एक व्यंग किया है, उनका मजाक उड़ाया गया है इस पुस्तक में। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। किसके ऊपर है? कापालिकों के ऊपर और जो बौद्ध भिक्षु थे उनके ऊपर। ठीक है, किस वंश का नरेश है महेंद्र वर्मन प्रथम? पल्लव वंश का। इनके बारे में अगर हम इस वंश के बारे में आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो दिल्ली सल्तनत की जो हमारी प्लेलिस्ट है उसमें हमने पल्लव के बारे में, चोलों के बारे में, राष्ट्रकूटों के बारे में डिटेल में जाना है। कापालिक संप्रदाय के बारे में बात करते हैं। शैव संप्रदाय के चार भाग माने जाते हैं, जिसमें एक है पाशुपात, एक है कापालिक, एक है कालामुख और एक है लिंगायत। तो इनको आपने ध्यान रखना है, कई बार ये वाला क्वेश्चन बन जाता है कि शैव संप्रदाय के कितने भाग हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, मगध के किस शासक ने कौशल और काशी राज्यों को अधिग्रहित किया था? यानी मगध के किस राजा ने कौशल महाजनपद और काशी महाजनपद को जीता और अपने महाजनपद मगध महाजनपद में इनको मिलाया था? इन दोनों महाजनपदों को मिलाने का जो श्रेय जाता है वो अजातशत्रु को जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। काशी महाजनपद को उसने जीता और अपने साम्राज्य में मिला दिया। कौशल महाजनपद के जो राजा थे प्रसन्नजीत, उनका नाम था, उनकी जो बेटी थी उसके साथ विवाह कर लिया और दहेज में कौशल महाजनपद भी प्राप्त कर लिया। तो इन दोनों के विलय का श्रेय किसको जाता है? अजात शत्रु को जाता है। इसके अलावा एक और महाजनपद था उस समय जिसका नाम था वज्जी महाजनपद, जिसकी राजधानी थी वैशाली। तो वज्जी महाजनपद को भी मगध साम्राज्य में किसने मिलाया था? अजात शत्रु ने मिलाया था। और इसमें इसके एक मंत्री ने काफी महत्वपूर्ण रोल निभाया था जिसका नाम था वर्षाकार। आपको क्वेश्चन आता है, वर्षाकार किसका प्रमुख मंत्री था? आप कहते हैं अजात शत्रु का। ठीक है, तो अजात शत्रु के तीन इंपॉर्टेंट महाजनपद जो इसने मिलाए, वज्जी, काशी और कौशल। एक क्वेश्चन आता है कि अंग महाजनपद का विलय किसने किया था? तो अंग महाजनपद का विलय बिंबिसार ने किया था। एक आता है आपका वत्स महाजनपद और एक है आपका अवंती महाजनपद। इन दोनों का विलय किसने किया? इन दोनों का विलय किया था शिशुनाग ने। इसको भी आपने ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपसे, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का कार्यालय क्या कहलाता है? तो संयुक्त राष्ट्र महासंघ, ये जो यूएनओ है हमारा, यूनाइटेड नेशंस, इसका जो महासचिव होता है वही इसका प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी होता है और इसके कार्यालय को सचिवालय कहा जाता है। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। कहां पर है यूएन का सचिवालय? यह न्यूयॉर्क में स्थित है। वर्तमान में यूएन के, यूनाइटेड नेशंस के महासचिव कौन है? तो वर्तमान में है एंटोनियो गुटरेस। और पहले महासचिव कौन थे? बहुत बार उनका नाम आया है, ट्रिगवेली थे, ठीक है। एक और क्वेश्चन आता है कि महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो महासचिव की नियुक्ति जो यूएन की महासभा है, जनरल असेंबली जिसको कहा जाता है, इसके द्वारा होती है। लेकिन जो सिक्योरिटी काउंसिल्स होती है, सुरक्षा परिषद होती है, उसकी सिफारिश पर होती है। महासभा अपने आप नियुक्त नहीं करती, इधर से सिक्योरिटी काउंसिल जो सुरक्षा परिषद है उसके द्वारा होती है सिफारिश और फिर महासभा इसे नियुक्त करती है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में इक्ता प्रथा का प्रचलन निम्न में से किसने किया था? तो भारत में इक्ता प्रथा, इक्ता यानी भूमि को कहा जाता था इक्ता। सैनिकों को या जो कर्मचारी हैं उनको वेतन के रूप में भूमि प्रदान कर दी जाती थी, इसी को कहा गया इक्ता प्रथा, ठीक है। इक्ता प्रथा भारत में शुरुआत करता है इल्तुतमिश। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। एक क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा, हमने भी जब दिल्ली सल्तनत को कवर किया तो उसमें देखा था कि किस सुल्तान ने भूमि के बदले नगद वेतन देना शुरू किया था। तो नगद वेतन देना शुरू करता है अलाउद्दीन खिलजी। अब क्वेश्चन आएगा आपसे कि इक्ता प्रथा को समाप्त किसने किया, तब आप अलाउद्दीन खिलजी का नाम बताएंगे, ठीक है। शुरू कर रहा है इल्तुतमिश, खत्म करता है अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे श्रुति साहित्य कहा जाता है? देखिए श्रुति साहित्य की बात करते हैं, हमारे पास दो प्रकार के ही हमारे प्रमुख ग्रंथ हैं जो दो तरीके से लिखे गए हैं। एक होते हैं श्रुति साहित्य जो लंबे समय तक केवल मौखिक रूप से चलते रहे और फिर उनका संकलन कर लिया गया, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को वो कैसे ट्रांसफर हुए, मौखिक रूप से। और एक होते हैं स्मृति साहित्य जो स्मृतियों पर लिखे गए। तो श्रुति साहित्य में आते हैं आपके वेद, इसको आपने ध्यान रखना है, वेदों को श्रुति साहित्य के अंतर्गत रखा जाता है। इसमें इसके अलावा ब्राह्मण ग्रंथों को, आरण्यकों को, उपनिषदों को शामिल करते हैं। स्मृति साहित्यों में वेदांगों को रखा जाता है, सूत्रों को रखा जाता है, प्रमुख ग्रंथों को रखा जाता है, ठीक है।
अलाउद्दीन खिलजी की विजयों को काल अनुक्रमिक व्यवस्थित करें। तो जब हमने दिल्ली सल्तनत को देखा था, अलाउद्दीन खिलजी ने जो अभियान किए थे, इसके उत्तर भारत के अभियान, दक्षिण के अभियान, क्योंकि क्वेश्चन बने हैं कि इसने किस वर्ष में किस क्षेत्र को अधिकार में लिया था। अगर यहां पर इन चारों को देखें, गुजरात को इसने कब अपने अधिकार में किया? गुजरात को इसने 1299 में जीता। देवगिरी की बात करें, देवगिरी में इसने 1306-7 में आक्रमण किया था, इसको जीता था। मालवा में इसने 1305 में आक्रमण किया और चित्तौड़गढ़ में जो सबसे फेमस इसका आक्रमण था रानी पद्मावती को लेकर के, वो इसने 1303 में किया। अब इनको आपने सही क्रम में लगाना है, तो सबसे पहले गुजरात है यानी एक है, एक के बाद आपका चित्तौड़ है यानी चार है, फिर आपका मालवा यानी तीन है और फिर आपका देवगिरी। एक चार तीन दो इसका उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सर्वक्षत्रांतक कहलाता था? तो सर्वक्षत्रांतक यानी क्षत्रियों का नाश करने वाला किसको कहा गया इनमें से? यह कहा जाता था महापद्मानंद को। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। मगध के ऊपर नंद वंश का संस्थापक था महापद्मानंद, ठीक है, और इसी को कहा जाता है सभी क्षत्रियों का नाश करने वाला यानी सर्वक्षत्रांतक। ये क्वेश्चन आ चुका है, पूछा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, मगध के ऊपर पहला गैर क्षत्रिय वंश किसका बना था? तो पहला गैर क्षत्रिय वंश जो आया वो इसी नंद वंश का था, महापद्मानंद का था। यह एक गैर क्षत्रिय शासक था, इसीलिए इसने इस उपाधि को धारण किया था, ठीक है। इसे दूसरा परशुराम भी कहा जाता है, इस चीज को ध्यान रखना। इसने द्वितीय परशुराम की उपाधि भी धारण करी और सर्वक्षत्रांतक की उपाधि भी धारण करी, इस चीज को ध्यान रखना। एक और क्वेश्चन याद कर लेना, नंद वंश को भारत का पहला साम्राज्य निर्माता माना जाता है, ठीक है। भारत में पहला साम्राज्य निर्माता नंद वंश को कहते हैं, ध्यान रखना। और इसी वंश का अंतिम राजा था घनानंद, जिसे पराजित करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट है, याडम्बो की संधि पर किस युद्ध के पश्चात हस्ताक्षर हुए थे? याडम्बो की संधि कुछ दिन पहले हमने इसको कवर किया था कि यह संधि 1826 में होती है, प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध के साथ। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। जो पहला आंग्ल बर्मा युद्ध था यह 1824 से लेकर 1826 तक चला और इस युद्ध की समाप्ति होती है याडम्बो की संधि के साथ, ठीक है। ये संधि कई बार पेपर में आई है, याडम्बो की संधि किस किस के बीच होती है, कब होती है, किस युद्ध के बाद होती है। अरब लीग का गठन कब किया गया था? ये क्वेश्चन भी आपसे पेपर में पूछा गया और ऐसे एग्जैक्ट डेट के साथ पूछा गया था। तो अरब लीग का गठन होता है 1945 में, 22 मार्च को इसका गठन होता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अरब देश के जो शुरुआती संस्थापक देश थे उसमें कौन-कौन आते हैं? इसमें मिस्र आता है, इराक आता है, जॉर्डन, लेबनान, सऊदी अरब, सीरिया, ये छह देश जो प्रमुख हैं इसके संस्थापक देशों में। स्थापना इसकी 22 मार्च को होती है। वर्तमान में लगभग इसमें 22 अरब कंट्रीज शामिल हैं, ठीक है।
कहां पर इसका गठन किया गया था? तो मिस्र की जो कैपिटल है काहिरा, वहां पर इसकी स्थापना होती है। सुदर्शन झील की मरम्मत रुद्रदमन ने किसकी देखरेख में करवाई थी? ये क्वेश्चन भी आपसे कई बार पूछा गया है। देखिए जो सुदर्शन झील है आपके, ये गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। इस झील का निर्माण करवाता है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य इसका निर्माण करवाता है। किसकी मदद से करवाता है या किसको आदेश देकर करवाता है? चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश पर जो उसका एक राज्यपाल था यानी सामंत था, पुष्यगुप्त वैश्य उसका नाम था, उसने इस झील का निर्माण करवाया। तो राजा पूछेगा तो चंद्रगुप्त मौर्य, और ज्यादा डिटेल में जाएगा जैसे यहां पर गया है, पुनर्निर्माण तो रुद्रदमन ने करवाया, ये पूछ रहा है किसकी सहायता से या किसको आदेश देकर करवाया, वो आपने बताना है। ऐसे ही निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया, लेकिन किसके द्वारा करवाया गया तो आप कहेंगे पुष्यगुप्त वैश्य। इसका पुनर्निर्माण रुद्रदमन ने सुविशाख के नेतृत्व में करवाया था, यानी इसकी देखरेख के लिए इसको इसने नियुक्त किया था। इस झील का निर्माण अशोक ने भी करवाया। क्वेश्चन आता है अशोक ने इसकी जिम्मेदारी किसको दी थी? अशोक ने तुस्सफ को दी थी। इसने अशोक के कहने पर या अशोक का यह सामंत था तब करा था। इस झील का निर्माण अशोक के बाद जो शक राजा था रुद्रदमन, इसने करवाया, इसने सुविशाख को नियुक्त किया। और फिर जो गुप्त नरेश था स्कंद गुप्त, उसने भी सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया और एक बांध का निर्माण भी यहां पर करवाया। स्कंद गुप्त ने इस काम के लिए किसको नियुक्त किया था? कुछ जगहों पर परमार्थ का नाम दिया गया है, कुछ जगहों पर चक्रपालित का नाम दिया गया है, दोनों को आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो सुदर्शन झील को लेकर के क्वेश्चन कई बार बना है। नेक्स्ट है, टीपू सुल्तान ने स्वतंत्रता का वृक्ष कहां पर लगवाया था? तो टीपू सुल्तान ने स्वतंत्रता का वृक्ष भारत में लगवाया था और इसे इसने अपनी कैपिटल श्रीरंगपट्टनम में लगवाया था। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। रणजीत सिंह किससे संबंधित थे? तो देखिए जो महाराजा रणजीत सिंह थे ये आपके सुकर चकिया मिसल से संबंधित थे। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए जो बंदा बहादुर थे उनकी मृत्यु के बाद जो सिख सैन्य टुकड़ियां थी उन सबको आपस में विलय करके एक संगठन बनाया गया जिसे दल खालसा कहा गया। इस दल खालसा का जब विभाजन हुआ, इसका विभाजन बारह दलों में हुआ। इन्हीं बारह दलों को बारह मिसल कहा गया। अलग-अलग नाम इनके पड़े। उन्हीं बारह मिसलों में जो सबसे प्रमुख मिसल था उसका नाम था सुकर चकिया मिसल और इसी मिसल के थे राजा रणजीत सिंह। इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। सिख साम्राज्य को लेकर के, सिख धर्म को लेकर के, सिख धर्म गुरुओं को लेकर के एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बना है जिसमें हमने सभी गुरुओं के बारे में, उसके बाद जो सिख साम्राज्य बना, सिख राजाओं के बारे में, आंग्ल सिख युद्ध के बारे में डिटेल में बात करी है।
नेक्स्ट है, जैन दर्शन में सर्वश्रेष्ठ एवं पूर्ण ज्ञान को क्या कहा जाता है? तो जैन धर्म में सर्वश्रेष्ठ ज्ञान को या पूर्ण ज्ञान को कहते हैं कैवल्य। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। तो कैवल्य क्या है? संपूर्ण ज्ञान को कहा जाता है कैवल्य जैन धर्म में। इसे भी आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन पेपर में बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहाँ पर कवर किया और इन क्वेश्चंस को पूरी डिटेल के साथ, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहाँ पर कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.